हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर ज़ैदी। आज स्टूडेंट्स मैं अपने वीडियो लेक्चर में class 11 NCERT biology chapter है animal kingdom, टॉपिक है Phylum Ctenophora. फाइलम क्या है? Ctenophora. Phylum Ctenophora के पहले मेन फीचर्स नोट करें। ये इनवर्टिब्रेट्स हैं, इनको हम कॉम जेलीज क्या कहते हैं? कॉम जेलीज कहते हैं या सी वॉलनट कहते हैं, सी वॉलनट या कॉम जेलीज कहते हैं। कॉम जेलीज इसलिए कहते हैं क्योंकि इनमें कॉम प्लेट्स पाई जाती हैं, C O M B, comb plates पाई जाती हैं। इनमें आठ एक्सटर्नल सरफेस पर कॉम प्लेट्स होती हैं जो कि लोकोमोटरी ऑर्गन्स हैं। कॉम प्लेट्स सिलेटेड होती हैं। कॉम प्लेट्स किसी और फाइलम में है ही नहीं, तो कॉम प्लेट्स सिर्फ Ctenophora का करेक्टर है। कॉम प्लेट्स Ctenophora का करेक्टर है। मैराइन है, मैराइन मीन्स ये एनिमल सी वाटर में पाए जाते हैं, समुद्र में पाए जाते हैं। रेडियल सिमेट्री है, इनमें रेडियल सिमेट्री होती है। diploblastic हैं। diploblastic का मतलब हो गया कि इनकी बॉडी वॉल में दो लेयर हैं और उन दोनों लेयर के बीच में नॉन सेलुलर जिलेटिनस लेयर है। उन दोनों लेयर के बीच में नॉन सेलुलर जिलेटिनस लेयर है। Ctenophora यूनिसेक्सुअल होते हैं, सॉरी Ctenophora बाइसेक्सुअल होते हैं। Ctenophora बाइसेक्सुअल होते हैं। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है। इनमें रिट्रैक्टाइल टेंटिकल्स होते हैं, रिट्रैक्टाइल टेंटिकल्स होते हैं। ठीक है, डेवलपमेंट कैसा होता है इनका? इनडायरेक्ट होता है। tissue लेवल का organisation इनमें पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल है Pleurobrachia और Ctenoplana, Pleurobrachia और Ctenoplana. स्टूडेंट्स ये बायोलुमिनेंस होते हैं, मतलब लाइट प्रोड्यूस करते हैं, ये लाइट प्रोड्यूस करते हैं। मैं एक ऐसे रफ डायग्राम बना देता हूँ आपके लिए। Pleurobrachia इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। इसमें टेंटिकल्स कैसे होते हैं? रिट्रैक्टाइल टेंटिकल्स होते हैं। देखिए इसके जो टेंटिकल्स होते हैं रिट्रैक्टाइल, ठीक है। देखिए वो टेंटिकल एक्सटेंड किया हुआ है, ये कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, ठीक है। इनमें कॉम्प्लेट्स होती हैं, ये कॉम्प्लेट्स बनाई मैंने। कॉम्प्लेट कितनी होती है इसमें? आठ कॉम्प्लेट्स होती हैं, आठ कॉम्प्लेट्स पाई जाती हैं। कॉम्प्लेट इनके लोकोमोटरी ऑर्गन हैं। इन कॉम्प्लेट्स में सीलिया पाए जाते हैं। देखिए ये कॉम्प्लेट्स हैं। कॉम्प्लेट्स क्या हैं? कॉम्प्लेट्स के द्वारा ये मूव करते हैं। Ctenophora का कॉमन नेम बताएं क्या है? सी वॉलनट या कॉम जेलीज। कॉम जेलीज बोलते हैं या इन्हें हम सी वॉलनट बोलते हैं। कॉम जेलीज इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें कॉम्प्लेट्स हैं। ठीक है, ये इसका माउथ है, कॉम्प्लेट्स। डियर स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल क्या था इसका? Pleurobrachia और Ctenoplana. एक बार फिर से इसके फीचर्स को नोट कर लें। Phylum Ctenophora, phylum Ctenophora, ये फाइलम इनवर्टिब्रेट में आता है। कॉमन नेम है सी वॉलनट, कॉम जेलीज। इनकी हैबिटेट है मैराइन, मैराइन हैबिटेट को बिलोंग करते हैं। diploblastic हैं, रेडियल सिमेट्री है, tissue level का organisation है, बायोलुमिनेंस प्रोड्यूस करते हैं। बायोलुमिनेंस मीन्स ये लाइट इमिट करते हैं। Ctenophora, Ctenophora बाइसेक्सुअल हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है। इसमें डेवलपमेंट कैसा है? इनडायरेक्ट है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनमें नहीं होता है। इसका एग्जाम्पल है Pleurobrachia और Ctenoplana. डियर स्टूडेंट्स, ये टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है। Thank you, wish you all the best.